अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? आज मैं आपको वीडियो में दिखाने लगी हूँ अमेरिकन्स की फेवरेट शूज़। और इस वक्त मैं जिस शॉप में हूँ ये आप देख सकते हैं, ये जूते, इस ब्रांड का नाम है क्रॉक्स और ये अमेरिकन्स के फेवरेट जूते हैं। पहले आप इनको देखें, फिर मैं आपको इनके बारे में डिटेल देती हूँ। जी, ये जो जूते हैं ये बने हुए हैं रबड़ के। सिंपल लैंग्वेज में अगर मैं यूज़ करूँ तो ये रबड़ के जूते हैं। और ये आप जैसे कि सामने देख रहे हैं, ये इनके जो चप्पलें होती हैं जैसे पाकिस्तान में हम लोग पहनते हैं ना घर में पहनने वाली, तो इसी तरह ये इनकी बड़ी एक इजी जो होते हैं ये इनके शूज़ हैं और इनको क्रॉक्स कहते हैं कि जो ये बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं अमेरिकन्स। और मैं यहाँ पर आई थी शॉपिंग के लिए तो मैंने ये देखा इसका स्टोर, तो मैंने सोचा कि मैं आपके लिए रिकॉर्ड करती हूँ, आपको दिखाती हूँ कि ये देखिए जी, रबड़ के जूते हैं जो कि अमेरिकन्स को बहुत ज़्यादा पसंद हैं। और रबड़ के जूते होने की वजह से आप ये ना समझें कि ये बहुत कोई चीप, बहुत सस्ते मिलते होंगे, ऐसी भी कोई बात नहीं है। ये जो जूते हैं इनका नॉर्मल जो जूता है एक तकरीबन $50 टू $60 से स्टार्ट होता है इसकी जो प्राइस है। और उसके बाद जैसे जैसे आप डिफरेंट स्टाइल्स लेते जाएंगे तो इसके जो प्राइस है वो चेंज होती जाएगी। तो खैर मैं जब आई, मैंने ये देखा, मैं आप लोगों के लिए रिकॉर्ड इसीलिए कर रही हूँ कि मैंने सोचा कि पाकिस्तान में तो कोई भी जो है रबड़ के जूते जो है पहनना पसंद नहीं करता है। जैसे ये अब आप सामने देख रहे हैं, ये सारी इसकी एक्सेसरीज़ हैं जो कि अलग से लोग ख़रीद कर इन जूतों के ऊपर लगाते हैं, अपने जूतों को डेकोरेट करते हैं अपने टेस्ट के हिसाब से, अपने शौक़ के हिसाब से। ये सारी जो इसकी एक्सेसरीज़ है ये अलग से मिलती हैं और लोग ये ख़रीद के जैसे शूज़ के ऊपर लगी हुई हैं तो ये लोग ख़रीद कर तो इसके ऊपर लगाते हैं, यानी कि जिनको शौक़ है वो इस शूज़ के ऊपर इतना स्पेंड करते हैं। और ये जो स्टोर है, ये जो शूज़ है, ये आप इसके ऊपर भी देख रहे हैं, ये सब लगी हुई हैं इसकी एक्सेसरीज़। तो ये इस तरह से इन जूतों को डेकोरेट भी किया जाता है। तो ये जो जूते हैं ये बहुत ज़्यादा यहाँ पर पसंद किए जाते हैं। और पाकिस्तान में अगर देखा जाए तो आम बंदा घर से बाहर जो है वो जूता भी बड़ा फैंसी पहन कर निकलता है, कपड़े भी बड़े फैंसी पहन कर निकलता है। तो उसके बरक्स यहाँ पर अमेरिका में चाहे बाहर कोई किसी ने कुछ भी पहना हुआ हो, रबड़ का जूता हो, कुछ भी हो, वो इस चीज़ को कोई भी नहीं, जो है ना वो नहीं देखता कि किसने क्या पहना हुआ है और क्या नहीं पहना हुआ। तो लेकिन मैंने ये देखा, मैंने कहा कि हम पाकिस्तान में ज़ाहिर है हम लोग भी वहीं पे जो हैं टाइम गुजारा, ज़िंदगी का एक हिस्सा गुजार कर आए हैं, तो हमें भी पता है इस चीज़ का कि बाहर निकलते हुए बड़े रख रखाव का ख्याल किया जाता है, बड़ा पहनने का कि क्या पहना हुआ है जी, कोई देखेंगे लोगों को अच्छा नहीं लगेगा, कोई देखेगा क्या कहेंगे इन्होंने कैसा पहना है, तो अच्छा निकलो, अच्छा पहन के निकलो। तो यहाँ पर उसके बरक्स है बिल्कुल चीज़। और रबड़ का जूता खैर कोई भी जो है वो मेरा ख्याल है पसंद नहीं करेगा कि रबड़ का जूता पहने। अब तो खैर से घरों में भी जो है कोई रबड़ का जूता पहनना <laughs> पसंद नहीं करते। मेरे ख़्याल में बाथरूम की चप्पल जो होती है <laughs> वो बहुत लोगों ने जो है वो रबड़ की रखी हुई होती है। तो ये आप इसकी एक्सेसरीज़ देखें, डिफरेंट टाइप की एक्सेसरीज़ हैं और ये भी कोई सस्ती नहीं है। मेरे ख़्याल में कम से कम जो सस्ती वाली भी है वो भी $8-10 से शुरू हो रही थी। तो ये भी बस शौक़ की बात है कि कोई किसका क्या शौक़ होता है, किसका क्या शौक़ होता है। और ये वाले जो जूते हैं ये लोग जब वॉक पे जाते हैं, शॉपिंग पे जाते हैं, कहीं पर भी जाते हैं ना, तो ये जूते मतलब हर दूसरे बंदे को पहने हुए जो है ज़रूर नज़र आते हैं। और ये जो हैं ये बड़ों के नहीं, छोटे बच्चों के भी होते हैं। पर आपको मैं दिखाती हूँ, ये देख रहे हैं, ये छोटे बच्चों के भी हैं। और कई छोटे बच्चों का तो चलिए समझ आते हैं कि वो कभी मड और खेल रहे हैं, मट्टी वाले हो जाते हैं, उनके जूते वॉक करने में उनको आसानी होती है, तो उनके लिए ये है। और ये आप जैसे देख रहे हैं ये फिर से एक्सेसरीज़ हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा <laughs> डिफरेंट तरह की है। हर कोई अपने शौक़ के हिसाब से, टेस्ट के हिसाब से अपने जूतों को डेकोरेट करता है। और ये भी देखें पूरा सेक्शन लगा हुआ है छोटे बेबीज़ के लिए। तो खैर ये शॉप देखकर आप अंदाज़ा नहीं कर सकते, भरी हुई थी, लोग भरे हुए थे, रश था इसमें इतना ज़्यादा कि मैं देखकर हैरान हो गई। और मेरे ज़हन में एक बात आई, मैंने कहा कि अगर यही वाली शॉप पाकिस्तान में होती तो मेरा नहीं ख्याल कि एक आम मिडिल क्लास बंदा भी उस शॉप में जाएगा ख़रीदने के लिए। लेकिन यहाँ पर ये शॉप जो है ये भरी हुई थी, मतलब रश लगा हुआ था और हर कोई अपनी अपनी पसंद। बल्कि मैंने एक को देखा, अब ये जैसे ये आप देख रहे हैं, ये सोनिक एक कार्टून है, उसकी थीम के ये वाले क्रॉक्स हैं। तो बस जी क्या ही बात है, अपना अपना शौक़ है। और हमने तो खैर देखा और इन्जॉय भी किया, लोगों को देखा, लोगों को कैसी कैसी चीज़ लोग पसंद कर रहे हैं, उसकी एक्सेसरीज़ कैसी कैसी उठा रहे हैं। और मज़े की बात ये आप देख रहे हैं, अब इतना महंगा ब्रांड है, बड़ा है, कितना पसंद किया जाता है, लेकिन जब वो ख़रीदते हैं तो वो इस तरह आपको ज़िप लॉक बैग में ख़रीदते हैं <laughs> ज़िप लॉक बैग में आपको देते हैं। तो जी बताइए किस किस को पसंद है रबड़ का जूता आप में से, और वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।